हेलो वीवस असलाम अलेकूम वेलकाम बैक टू में चैनल उमीद करती हूँ आप सब खैरियत से लिए तो आज मैं फिर से से शेयर करूंगी आप लोगों के साथ विंटर स्पेसल स्कीन केर एक डियाएवाई हूंडे में देजी विंटर सीजन में हमारी स्कीन डल रफ और कर सकते हैं और इसे स्टोर करके रखना भी बहुत ही आसान है इसके यूज से आप इसे अगर रिगुलर यूज करें तो आपके फाइन लाइन्स, रिंकल्स, दाग, धब्बे, ब्लेमिसेस भी रिमूब हो जाएंगे और साथ इसाथ एजिंग साइन भी रिमूब होंगे और ताकि स्कीन हाइडरे वी रहेगा इससे यह आपकी स्कीन की मॉईस्चर को भी लॉग करेगा ताकि आपकी स्कीन बिलकूल ड्राइन आप तो बहुत ही आसान तरीके से यह क्रेम घर में आज प्रिपियर कैसे करना है मैं आज आपे लोगों के साथ सेयर करूंगी तो देर नक पानी में भीगने के लिए रात भर छोड़ दिया है इस तरह से यहां पे मैंने बादाम का स्कीन को उतार लिया है इसका छिलका उतारने के बाद एक मिक्सर के जार में डालके इसका पीसना है इसको अच्छे तरह से मिक्सर के जार में डालने के बाद अब हम लोग इसमें देखिए पेस्ट बना लिया है, अगर जरूरत पड़े तो आप थोड़ा सा और रोज वाटर इसमें मिक्स कर सकते हैं, अब हम लोग एक स्ट्रेनर की हिल्प से इसे स्ट्रेन करेंगे, इस तरह से स्ट्रेनर की हिल्प से हम लोग इसे प्रेस करते हुए इसको अच्छे से आदम बचा हुआ है, इसे हम लोग एजे स्क्रब भी यूज कर सकते हैं, इसे मैंने अच्छे से छान लिया है, अब इससे हम लोग क्रीम बनाना स्टार्ट करेंगे, यह जो क्रीम है यह आप इसे विंडर में यूज करके देखे, आप इसे समर में भी यूज कर सकते हैं, इ हेल्प करेगा हम लोग इसमें पहला इंग्रेडियंट्स मिक्स करेंगे जो की है ऐलोवेरा जेल इसमें हम लोग यहां पे करीबन एक चम्मच भर के ऐलोवेरा जेल मिक्स किया है अब हम लोग इसमें एड करेंगे करीबन हाफ टी स्पून ग्लिसरीन फिर हम लोग इसमें एड करेंगे यहाँ पे बिलकुल थोड़ा सा रोज पेटल पाउडर अगर आपके पास रोज पेटल पाउडर यानि कि गुलाब की पंकुडिया का पाउडर ना हो तो फिर आप गुलाब को रोज वाटर में पीस के उसका जूस निकालके इसमें एड़ कर सकते हैं अब इन सारे चीजों को बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है इसे मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये दिखिए इसकी कंसिस्टेंसी किपना अच्छा आया है बिलकुल क्रिमी सॉफ्ट सा आया है अब इसमें हम लोग और करेंगे बीटेमिन ए की कैपसूल को कट करके इस तरह से आड़ करना है दो से तीब यहाँ पर आप वीटमीन E की कैपसूल कट करके इसमें एड कर दे और आखरी में इसमें हम लोग एड करेंगे स्वीट आलमंड ओयल करीबन वन टी स्पून अब इन सारे चीजों को फिर से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है इसे मैंने बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और यह हमारा बहतरी रोज आलमंड क्रीम बनके बिल्कुल तैयार है इसे आप इजिली स्टोर करके फ्रीज में 7 डेज तक रख सकते हैं और इसे लग इसे लगा के राद भर लगे रहने दे फिर सवेरे मॉर्निंग में अपने फेस को प्रेइन वाटर से क्लीन कर ले कोशिस करें इसे ग्लास के जार में ही स्टोर करके रखने का यह कितना स्मूध सा क्रीम बना है मैं आपको दिखा रहे हूं इधर एपलाई करके अपने हाथ कोशिस करें इसे डेली रात में आप अपलाई करने का अगर रात में नहीं पॉसिबल है तो आप इसे दीन में भी नहाने के बाद इसे अपने फेसमें निक में अपलाई कर सकते आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ में दिये गए बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके तो मिलते हैं नई एक वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफीज